हेलो दोस्तों, welcome to study with Hussain. दोस्तों पिछली वीडियो में पार्ट वन में हमने बात किया था एक्सटर्नल फीमेल जेनाइटेलिया के बारे में, और अब जो इसका वीडियो का सेकेंड पार्ट है इसमें हम बात करेंगे इंटरनल जेनाइटल ऑर्गन के बारे में, यानी कि जो इंटरनल जेनाइटल ऑर्गन होते हैं फीमेल के, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इस वीडियो में सबसे पहले हम यहाँ पर सुपरफिशियली देखेंगे, उसके बाद हम डायग्राम के थ्रू एक एक ऑर्गन को, एक एक सिस्टम को हम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो इंटरनल ऑर्गन स्टार्ट होता है वो हमारा वेजाइना से होता है। जो फीमेल का इंटरनल ऑर्गन स्टार्ट होता है वो वेजाइना से स्टार्ट होता है। ओके, तो सबसे पहला पार्ट होता है वेजाइना, उसके बाद यहाँ पर होता है सर्विक्स, उसके बाद यहाँ पर आती हैं इसकी लेयर्स जो होती हैं perimetrium, myocardium, perimetrium, myometrium, endometrium, और उसके बाद यहाँ पर ओवरी आती है, फिर fellopian tube आती है, फिम्ब्री आती है, यूट्रस आता है पूरा। तो ये क्या होता है, कैसा होता है, इस वीडियो में हम डायग्राम के थ्रू देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला जो वेजाइनल ऑर्गन होता है, इंटरनल वेजाइनल ऑर्गन होता है, वो होता है वेजाइना। वेजाइना तो यहाँ पर सबसे पहले हम वेजाइना की बात करेंगे। ओके, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये सुपरफिशियल हम लेटरल साइड से बनाते हैं। देखिए ये तो यूट्रस हो गया फीमेल का, ये इनसाइड यूट्रस हो गया। यहाँ पर जो होता है सर्विक्स खुलता है, उसके बाद जो होता है यहाँ पर हम देखेंगे ये ये वेजाइना की लेयर हो गई यहाँ पर। ओके, यहाँ पर एक बार यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे कि ये हम यूट्रस बनाते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा यूट्रस बनाते हैं, ये यूट्रस, ये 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 वेजाइना है, ये fellopian tube है, फिर ये फिम्ब्री है, यहाँ से ये ओवरी आती है, यहाँ पर ओवरी, ये फिम्ब्री दोनों तरफ होता है, ये fellopian tube, यहाँ से ये ओवरी आ गई, ये यूट्रस होता है और ये वेजाइना होता है। तो ये इनसाइड के जो ये ऑर्गन होते हैं, ये इंटरनल ऑर्गन होते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हमने ये बनाई एंटीरियर वॉल, ये जो साइड है इसको हम बोलेंगे anterior wall, anterior wall of vagina. Okay, दूसरा यहाँ पर बोलेंगे ये होती है posterior wall of vagina. Okay, ये होती है पोस्टीरियर वॉल, यानी कि पीछे की तरफ posterior wall of vagina. Okay, ये पोस्टीरियर वॉल है, ये एंटीरियर वॉल है, और इसके अंदर जो होता है ये पूरा हमारा यहाँ तक ये ये, ये सर्विक्स खुलता है यहाँ पर, और ये जो होती है ये वेजाइनल कैनाल होती है, ये होती है वेजाइना। ओके, उसके बाद आता है यहाँ पर ये देखिए, ये जो पीछे का एरिया जो होता है, ये जो वेजाइनल वॉल होती है, पोस्टीरियर वेजाइनल वॉल जो ये यूट्रस से अटैच होती है, तो यहाँ पर एक गड्ढा टाइप का होता है छोटा सा, उसको हम बोलते हैं posterior fornix, posterior फोर्निक्स, इसको हम बोलते हैं एंटीरियर फोर्निक्स। यहाँ पर देखिए ये एंटीरियर फोर्निक्स, ओके, तो ये एंटीरियर फोर्निक्स हो गया। अब यहाँ पर देखिए बात करेंगे एंटीरियर फोर्निक्स की लेंथ कितनी होती है, एंटीरियर फोर्निक्स की लेंथ और पोस्टीरियर फोर्निक्स की लेंथ। यहाँ पर पोस्टीरियर फोर्निक्स की हम लेंथ की बात करेंगे तो एंटीरियर फोर्निक्स की जो लेंथ होती है, ये जो यहाँ तक होता है फोर्निक्स, ये एंटीरियर वॉल, यहाँ से एंटीरियर फोर्निक्स यानी कि anterior wall, anterior wall posterior wall की जो लेंथ होती है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये जो लेंथ है यहाँ तक, ये होती है 7.5 सेंटीमीटर, ओके। और जो पोस्टीरियर फोर्निक्स होती है यहाँ सर, यहाँ पर हमने देखा था लेबिया मेजोरा इस तरह से खुलते हैं, लेबिया मेजोरा, और ये प्यूबिक सिम्फाइसिस होता है, यहाँ पर लेबिया मेजोरा खुलता है, लेबिया माइनोरा, क्लाइटोरिस यहाँ पर होता है। उसके बाद वेजाइनल ओपनिंग होती है, वेजाइनल ओपनिंग से जो स्टार्ट होती है यहाँ तक यूट्रस तक, ये तो इसकी कितनी लंबाई होती है, यहाँ तक जो लेंथ होती है ये कितनी होती है, पहले देख लेते हैं पोस्टीरियर वॉल की लेंथ कितनी होती है। पोस्टीरियर वॉल की लेंथ होती है 9 सेंटीमीटर, ओके, 9 सेंटीमीटर वॉल इसकी होती है, जो पोस्टीरियर वॉल की लेंथ होती है 9 सेंटीमीटर। अब जो ये होती है इसकी जो ये, यहाँ पर जो ये वेजाइना है इसकी लेंथ कितनी होती है, इसकी लेंथ होती है 3.77 इंचेस, ओके, ये इसकी लेंथ होती है यहाँ तक वेजाइना की लेंथ, वेजाइना की जो नॉर्मल लेंथ मानी जाती है 3.77 इंचेस इसकी लेंथ मानी जाती है, ओके। अब जो इसकी जो वेजाइना होती है इसके अंदर जो लाइंस होती हैं, इसके अंदर जो वेजाइना होती है, वेजाइना के अंदर जो लाइंस होती हैं उसको हम बोलते हैं, ये जो लाइंस होती हैं यहाँ पर लाइंस, ये किस चीज़ की बनी होती है, ये होती हैं stratified squamous epithelium vaginal lining. यहाँ पर लिख लीजिए vaginal lining stratified squamous epithelium, epithelium stratified squamous epithelium. और यहाँ पर देखें वेजाइना का पीएच कितना होता है, यहाँ पर एक पॉइंट और, वेजाइना का पीएच कितना होता है, वेजाइना पीएच जो होता है वो 4.5 होता है, ओके। यहाँ पर इसके पीएच की बात करें तो ये मैक्सिमम जो पीएच यानी कि इसका जो पीएच जो एसिडिक हो जाता है, यहाँ पर लिख लीजिए मैक्सिमम एसिडिक पीएच जो होता है ये बढ़ जो जाता है, ये प्रेगनेंसी में बढ़ जाता है। इन प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में जो इसका मैक्सिमम एसिडिक पीएच होता है वो मैक्सिमम होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा होता है। और जो मिनिमम होता है, जो मिनिमम एसिड पीएच यानी कि maximum basic pH, maximum basic pH. यहाँ पर एसिडिक है, यहाँ पर बेसिक है। तो ये जो होता है जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू होता है तब मेंस्ट्रुएशन साइकिल में और मीनोपाउस में ये इतना होता है। ओके, ये बेसिक होता है। ओके, अब अगर यहाँ पर हम एनाटॉमिकल रिलेशन की बात करें, इसके एनाटॉमिकल रिलेशन की, एनाटॉमिकल रिलेशन की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए ये हमारा ये फीमेल का एक यूट्रस है ये, उसके बाद यहाँ पर आती है ये वेजाइना, उसके बाद ये होता है पाउच, ये यहाँ पर रेक्टम होता है, ये ये रेक्टम होता है, ये वेजाइना। ओके, तो यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए एंटीरियर साइड में, हम सबसे पहले एंटीरियर में देखेंगे, एंटीरियर, पोस्टीरियर और लेटरल साइड से क्या दिखता है हमको, ठीक है। तो एंटीरियर साइड में जो होता है ऊपर की साइड, वो होता है bladder and urethra, bladder and urethra. Posterior side में देखेंगे तो upper, upper one third pouch of Douglas, pouch of, pouch of Douglas क्या होता है? पाउच ऑफ डगलस जो होता है ये पोस्टीरियर साइड में, एंटीरियर साइड तो ये हो गई, एंटीरियर साइड ये हो गई, ये जो वेजाइना है उसकी एंटीरियर साइड ये, पोस्टीरियर साइड ये। तो पोस्टीरियर के वन थर्ड में जो ये एरिया होता है ये, ये इसको हम बोलते हैं pouch of Douglas. Pouch of Douglas क्या होता है? पाउच ऑफ डगलस में जो होता है ब्लड, जब, अ, ओवरी का जो ओव्यूलेशन होता है, ओवरी के दौरान जब ओव्यूलेशन होता है ना, तो ओव्यूलेशन से थोड़ा सा जब अंडा रिलीज होता है तो वहाँ से थोड़ा सा ब्लड निकलता है, जिसमें फीमेल को कभी-कभी बीच में दर्द भी होता है। तो वो जब जो ब्लड आता है ऊपर से, ओवरी से निकलकर जो ब्लड आता है वो इस पाउच ऑफ डगलस में जमा हो जाता है, ओके, हर महीने। तो ये जो, और इस पाउच ऑफ डगलस में जो ब्लड होता है इसको फैगोसाइट इंगल्फ कर लेते हैं, ओके। बहुत होता है ये, लगभग, अ, चार से पाँच एम एल होता है, ज़्यादा नहीं होता है, चार से पाँच एम एल यहाँ पर ब्लड आता है, ओके। उसके बाद लेटरल साइड में अगर देखेंगे तो मिडल में, मिडल में वन थर्ड में हम देखेंगे एम्पुला ऑफ रेक्टम, रेक्टम का एम्पुला, ओके, ये एम्पुला ऑफ रेक्टम। और लोअर साइड में, ये मिडल साइड, लोअर साइड में हम देखेंगे कि ये वन थर्ड लोअर, लोअर में हम देखेंगे one third perineal body, बॉडी। ओके, ये तो ये पूरी वेजाइना हो गई, यानी कि वेजाइना क्या होती है, कितनी होती है और कितनी इसकी लेंथ होती है, कितना इसका सेंटीमीटर होता है, कहाँ पर इसका डायग्राम होता है। ओके, ये हमने देखा एंटीरियर वॉल, पोस्टीरियर वॉल। अब हम दूसरे में बात करेंगे यूट्रस की। दूसरा पार्ट आता है यहाँ पर यूट्रस। तो यूट्रस कहाँ होता है, देखिए यूट्रस हम पूरा डायग्राम यहाँ पर बना के आपको एक बार दिखाते हैं। ये देखिए, ये वेजाइना है, ये ओवरी है, ये और ये फिम्ब्री है। ओके, ये फिम्ब्री, ये है फिम्ब्री। और ये जो होता है देखिए ये वाला एरिया जो है ना, इसको हम बोलते हैं यूट्रस। ओके, ये वाला एरिया यूट्रस। अब इस यूट्रस के जो होते हैं बेसिकली थ्री पार्ट होते हैं। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं बॉडी, बॉडी। ओके, उसके बाद दूसरा पार्ट होता है ये, जिसको हम बोलते हैं इस्थमस। और ये जो होता है ना ये वाला एरिया नीचे का, ये ये वाला, ये इसको हम बोलते हैं सर्विक्स। सर्विक्स, ये एरिया होता है सर्विक्स। तो यूट्रस के दो पार्ट हैं, यूट्रस के थ्री पार्ट हैं, three part, body, isthmus and cervix. Okay, one two three. अब इसकी हम लेयर की बात करें तो यूट्रस की जो लेयर होती है, इसकी जो लेयर्स होती हैं वो होती हैं तीन। ओके, कौन कौन सी होती है? Number one perimetrium, myometrium, endometrium, ये तीन इसकी लेयर होती हैं। ओके, पेरीमेट्रियम जो होती है ये आउटर लेयर होती है, हम अभी दिखाएंगे डायग्राम में बना के। आउटर लेयर होती है, ये इनर बिटवीन लेयर होती है, मस्कुलर लेयर जिसको हम बोलते हैं, मस्कुलर लेयर बिटवीन, बिटवीन बीच में। और ये जो होती है ये इनर लेयर होती है, ये जो होती है मस्कुलर लेयर होती है। ओके, यहाँ पर हम डायग्राम के थ्रू अगर देखें लेयर बाय लेयर, तो ये यूट्रस है यहाँ पर, तो ये जो लेयर होती है यहाँ पर, ये फर्स्ट लेयर मान लीजिए इसको, इसको हम बोलेंगे पेरीमेट्रियम, और सेकंड वाली लेयर होगी इसको हम बोलेंगे मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, और थर्ड जो लेयर होगी इसको हम एंडोमेट्रियम, यहाँ पर होती है। ओके, ये एंडोमेट्रियम।
जब फीमेल के मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है, यानी कि जब पीरियड शुरू होते हैं, तो ये जो लेयर होती है ना, ये वाली ब्लैक वाली जो एंडोमेट्रियम होती है, ये टूट कर गिरने लगती है और ब्लड के थ्रू, ये वेजाइना के थ्रू तीन से चार दिन तक इसकी सफाई हो जाती है और ये पूरी टूट जाती है, ये गिर जाती है बाहर को। ओके, तो ये होती है। इसके अगर एपिथेलियम की लाइन, एपिथेलियम लाइन की अगर बात करें, एपिथेलियम लाइनिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर कोलुमनार एपिथेलियम होते हैं। ओके, कोलुमनार एपिथेलियम इसके अंदर होते हैं। ओके, अब अगर हम इसके कुछ मेन पॉइंट की बात कर लेते हैं, वेट की, वेट कितना होता है। ओके, तो इसकी वेट की अगर बात करें तो नॉन प्रेग्नेंट में कितना होता है, नॉन प्रेग्नेंट में अगर बात करें तो ये होता है पचास से सत्तर ग्राम। ओके, और प्रेग्नेंट में, प्रेग्नेंट में ये लगभग थाउजेंड ग्राम होता है, थाउजेंड ग्राम। ओके, और तुरंत डिलीवरी के बाद भी इसका जो वेट रहता है वो थाउजेंड ग्राम रहता है। ड्यूरिंग तुरंत, यानी कि during after immediate immediately delivery of baby, तो इसका भी यही हज़ार ग्राम रहता है, थाउजेंड ग्राम। ओके, अब इसका जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है, प्रेग्नेंट ये, ओके, तो अब इसके अगर हम लेंथ की बात करें, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी लेंथ कितनी होती है, ओके, तो लेंथ की अगर इसकी बात करें तो ये नॉन प्रेग्नेंट में तो होता है छः से सात सेंटीमीटर। ओके, जो नॉन प्रेग्नेंट है, non pregnant, non pregnant, okay, और जो प्रेग्नेंट होती है, प्रेग्नेंट, उसमें थर्टी फाइव सेंटीमीटर इसका साइज बढ़ जाता है। ओके, अब इसके वॉल्यूम की अगर बात करें, वॉल्यूम कितना होता है इसका, वॉल्यूम इसके अंदर, वॉल्यूम की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर नॉन प्रेग्नेंट, नॉन प्रेग्नेंट में दस एम एल और प्रेग्नेंट में ये होता है पाँच हज़ार एम एल। तो ये हो गया यूट्रस। अब एक पॉइंट और है यहाँ पर, देखिए डायग्राम में, ये जो पॉइंट है इसको हम मिटा देते हैं, ये जो पॉइंट होता है, ये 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 जो पॉइंट होता है जहाँ पर fallopian tube, round ligament, ovarian ligament, round ligament और ये जो यूट्रस का इनसाइड पार्ट होता है, इसको हम बोलते हैं कॉर्नुआ, कॉर्नुआ। ओके, इसको हम बोलते हैं कॉर्नुआ। तो इस कॉर्नुआ पे जो स्ट्रक्चर कौन कौन से अटैच होते हैं कॉर्नुआ पे, कॉर्नुआ पर कौन कौन से स्ट्रक्चर अटैच होते हैं, यहाँ पर देखिए fellopian tube अटैच होती है, राउंड लिगामेंट अटैच होता है और ovarian ligament, ovarian ligament attach होता है। ओके, तो ये हुआ वेजाइना और यूट्रस के बारे में। अब यहाँ पर यूट्रस के बाद आती है fellopian tube. Fallopian tube यहाँ पर हम देखिए डायग्राम के थ्रू बनाएंगे फिर बताएंगे आपको। ये होती है fellopian tube. ओके, ये fellopian tube, fallopian tube ये होती है फिम्ब्री। इसके भी जो fellopian tube होती है इसके बेसिकली चार पार्ट होते हैं, इसके होते हैं four part. Fallopian fallopian tube part, इसके बेसिकली चार पार्ट होते हैं। कौन कौन से देखिए, नंबर वन पर होता है फिम्ब्री, फिम्ब्री, फिम्ब्रिए। दूसरे पर होता है इन्फंडिबुलम, फंडिबुलम, दूसरे पर होता है इन्फंडिबुलम। तीसरे पर होता है एम्पुला, चौथे पर होता है स्थमस। यहाँ पर देखिए ये होता है फिम्ब्री, इतना पार्ट ये फिम्ब्री, उसके बाद आता है ये इन्फंडिबुलम, ये, उसके बाद यहाँ पर जो ये वाला पार्ट है सेकंड वाला, देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये थर्ड वाला होता है इसको एम्पुला बोलते हैं। फोर्थ जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं स्थमस, स्थमस जो फोर्थ नंबर का पार्ट है। ओके, थ्री फोर, इसको हम बोलते हैं स्थमस। यहाँ पर ये फोर्थ पार्ट स्थमस हुआ। अब इसकी लेंथ की अगर बात करें कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो fellopian tube की लेंथ होती है, अगर लेंथ की बात करें, लेंथ ऑफ fellopian tube, तो इसकी लगभग टेन सेंटीमीटर लॉन्ग होती है। ये टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर ये लॉन्ग होती है यहाँ से यहाँ तक। अब जो इसका फंक्शन होता है देखिए, यहाँ पर होती है ओवरी, यहाँ से ये ओवेरियन लिगामेंट, ये ओवरी। तो यहाँ से जब हर मंथ यानी कि हर महीने के लास्ट में जब ये फर्टिलाइजेशन यानी कि ओव्यूलेशन होता है तो यहाँ से एक अंडा रिलीज़ होता है। यहाँ से जो ये मैच्योर अंडा होता है ये रिलीज़ होता है। तो ये फिम्ब्री पूरी तरह से इसको ढक लेती हैं, कैच कर लेती हैं अंडे को। यहाँ से हमने जैसे ही अंडा रिलीज हुआ यहाँ तक आ जाता है और यहाँ पर थोड़ा सा ब्लड चार से पाँच एम एल जो हमने पीछे बताया था वो गिर जाता है ब्लड और वो पाउच ऑफ डगलस में आ जाता है। फिर यहाँ से ये जो अंडा होता है ना, ये अंडा fellopian tube में होते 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 यहाँ से लगभग यहाँ आ जाता है। अब जब स्पर्म हमारे जाते हैं, यानी कि जो स्पर्म यहाँ से यूट्रस से होते हुए स्पर्म जब यहाँ से जाते हैं और ये fellopian tube के अंदर जब पहुँचते हैं यहाँ से, तो यहाँ पर जो अंडा बैठा हुआ होता है वहाँ से स्पर्म से अटैच हो जाता है, तो उसको फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो बेसिकली जो फर्टिलाइजेशन का जो जगह होती है उसको हम बोलते हैं एम्पुला इस्थमस जंक्शन। ये जो होती है यहाँ पर, इसको एम्पुला इस्थमस जंक्शन बोलते हैं। ये यहाँ पर fellopian tube का जो, जो ओवम होता है, ओवरी से जो ओवम रिलीज हुआ, यहाँ पर फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है यहाँ पर। ओके, अब इसके अगर हम बात करें लाइनिंग ऑफ एपिथेलियम की, इसकी जो एपिथेलियल लाइनिंग होती है, एपिथेलियल लाइनिंग की अगर बात करें तो ये जो होती है यहाँ पर होती है ciliated column columnar epithelium. Okay, ciliated columnar epithelium, epithelium okay okay. तो यहाँ पर सीलिएटेड कोलुमनार एपिथेलियम जो इसकी एपिथेलियल लाइनिंग होती है, उसके बाद इसका जो स्पेशल इसके अंदर सेल होती है, स्पेशल सेल जिसको बोलते हैं, स्पेशल सेल होती है एक इसके अंदर जिसको हम बोलेंगे पेग सेल। अब लास्ट पार्ट आता है ओवरी का। ओके, देखिए ओवरी, ओवरी यहाँ पर ओवरी की बात हम बात करें तो ओवरी जो यहाँ से देखिए ये ओवरी होती है इस तरह से। ओके, तो इसका जो मेजरमेंट होता है वो three into two into one. Okay, कैसे देखिए यहाँ से यहाँ तक थ्री, यहाँ से यहाँ तक टू, और इसका जो ये वाला मेजरमेंट होता है इसको हम बोलते हैं वन। ओके, यानी कि इसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई ये होती है three into two into one, इसका जो रेशियो होता है। ओके, समझे। इसमें बेसिकली ज़्यादा बताने लायक नहीं है, लेकिन कुछ पॉइंट हैं इसमें मेन मेन। और जो ये कवर्ड होती है ना, देखिए यहाँ पर हम बताते हैं, ये कवर्ड होती है, ये जो कवरिंग होती है इसकी, इसकी जो कवरिंग होती है उसको हम बोलते हैं क्यूबॉइडल टाइप ऑफ, ये जो होते हैं ना क्यूबॉइडल टाइप ऑफ एपिथेलियम होते हैं cell, epithelium cell, this known as, इसको हम बोलते हैं germinal epithelium cuboidal cell, germinal epithelium cuboidal cell. Okay, germinal cuboidal epithelium cell इसको हम बोलते हैं, ये जो होती है कवरिंग। ओके, तो इसके जो हमारा जो ये फीमेल का जेनाइटल Internal genital organ होता है, यहाँ पर कुछ लिगामेंट भी होते हैं। ओके, तो हम यहाँ पर दोबारा से आपको देखिए अच्छे तरीके से डायग्राम बनाएंगे, बताएंगे और उसकी ब्लड सप्लाई यहाँ पर अच्छे तरीके से आपको बताएंगे, देखिएगा। ओके, तो यहाँ पर हम सबसे पहले डायग्राम बना लेते हैं। देखिए ये uterus, inside of uterus, ये यूट्रस की यूट्रस हुआ। ओके, ये वेजाइनल, वेजाइना, वेजाइना, ओके, ये वेजाइना, ये यूट्रस, ये fellopian tube, ये फिम्ब्रियो, ये fellopian tube, ये फिम्ब्रियो। यहाँ से एक लिगामेंट निकलता है जिसको हम बोलते हैं ओवेरियन लिगामेंट। ओके, ये पूरी एक यहाँ पर ओवरी होती है, ovarian ligament. Okay, ovarian ligament यहाँ पर, ये ओवरी यहाँ पर होती है। ओके, ये आप समझ तो गए होंगे, नाम लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देखिए इनसाइड लाइनिंग इसकी होती है, जो मतलब लेयर्स होती हैं थ्री, ये लेयर्स यहाँ पर बना लेते हैं हम सुपरफिशियल यहाँ से। ओके, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए लिगामेंट जानना बहुत ज़रूरी है। लिगामेंट की हम यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ से जो यहाँ तक होता है ना पूरा, ये जो ये पूरा लिगामेंट यहाँ तक ये इस तरह से होता है पूरा, ये इस तरह से, इस लिगामेंट को हम बोलते हैं broad ligament, broad ligament. Okay, और जो ये ब्लू वाला यहाँ से जो आता है इसको हम बोलते हैं ovarian ligament, ovarian ligament. Okay, अब जो यहाँ पर एक आता है लिगामेंट, इस तरह से एक और लिगामेंट आ रहा होता है यहाँ पर, हम देखिए यहाँ बताते हैं, ये इस तरह से लिगामेंट एक और आ रहा होता है, इसको हम बोलते हैं राउंड लिगामेंट, राउंड लिगामेंट। तो ये लिगामेंट हो गए। अब यहाँ पर हम बात, बात करेंगे ब्लड सप्लाई की। ओके, तो यहाँ पर देखिए सुपरफिशियली ये आया ऑर्टा। ओके, ये ऑर्टा, ये ऑर्टा ने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। ओके, जिसको ऑर्टा ये डिवाइड किया दो पार्ट्स में, जिसको हम कॉमन इलियक आर्टरी बोलते हैं। उसके बाद इसने कॉमन इलियक आर्टरी से दो आर्टरीज निकली, एक ये और यहाँ पर एक और ये निकल गई, तो इसको हम बोल देंगे एक्सटर्नल इलियक आर्टरी, और ये होगी internal iliac artery. Okay, internal इलियक आर्टरी, ये इंटरनल इलियक आर्टरी है। अब यहाँ से ब्लड सप्लाई निकलती है, तो देखिए हम इसको मिटाकर यहाँ पर लिख लिया ये आपने, यहाँ पर मिटाकर यहाँ पर अच्छे से हम इसकी ब्लड सप्लाई लिख कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। ये यहाँ से आ गई। अब जो इंटरनल इलियक आर्टरी है यहाँ से ब्लड निकल, ब्लड सप्लाई निकलती है। ये देखिए यहाँ से ये ब्लड सप्लाई आई, ये होगी वेजाइनल आर्टरी, ओके। ये वेजाइनल आर्टरी की छोटी छोटी कैपिलरीज हैं, ये इसको हम बोलेंगे वेजाइनल आर्टरी, वेजाइनल आर्टरी। यहीं से ही एक और आर्टरी निकलती है, ये यूट्रस को ये सप्लाई करती है, इसको हम बोलते हैं second number first uterine artery, uterine artery, okay. उसके बाद एक ब्लड सप्लाई और निकलती है डायरेक्ट ओर्टा से, ये ओवेरियन आर्टरी होती है, ये होती है ओवेरियन आर्टरी, ओवेरियन आर्टरी। ये किस चीज़ की चीज़ को सप्लाई करती है? देखिए ये करती है fellopian tube को सप्लाई, fellopian tube को सप्लाई किएगी करेगी इस तरह से fellopian tube को, और ये ओवरी को इस तरह से सप्लाई करेगी, ओके। और यहाँ पर और एक छोटी छोटी ब्रांचेस होती हैं यहाँ पर, जिसको हम बोलते हैं arcuate artery, arcuate artery, okay. So diagram में आपने देख ही लिया होगा, यहाँ पर पूरा देखिए ये हमने पूरा डिस्कस किया, इसके बारे में किया पूरा, जो इंटरनल जेनिटल ऑर्गन एनाटॉमी जो फीमेल की है, यहाँ पर हमने पूरी तरीके से बात किया, कौन-कौन से लिगामेंट होते हैं, कौन सी लेयर होती हैं, कितना वेट होता है और उसकी मतलब ब्लड सप्लाई क्या होती है, ओके। तो इस वीडियो में पूरा ये हमारा जो internal organ, internal genital organ, okay, internal genital organ हो गए। सो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.